Hello everyone, I am Saurabh Sharma, welcome you all to Adda247 class 9th and 10 channel. आज के सेशन में हम पढ़ने वाले हैं Factorisation of Polynomial and Factor Theorem. इससे पहले पॉलिनोमियल चैप्टर के अंदर हमने यहाँ पे पढ़ रखा है ऑलरेडी इंट्रोडक्शन टू पॉलिनोमियल, इसके बाद हमने जीरोस ऑफ पॉलिनोमियल और इससे पहले हमने लास्ट सेशन के अंदर रिमाइंडर थ्योरम भी कवर कर लिया था। आज के सेशन में हम Factorisation Polynomial का करना सीखेंगे और साथ ही बात करेंगे Factor Theorem पे। तो बेसिकली Factor Theorem है क्या, ये कहीं ना कहीं रिमाइंडर थ्योरम से ही लिंक करती है। तो बच्चों चलिए समझते हैं Factor Theorem को। इसे एक एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले समझेंगे। लास्ट सेशन के अंदर जब आपको मैंने यहाँ पे रिमाइंडर थ्योरम पढ़ाई थी तो इस तरह के क्वेश्चन आपने सॉल्व करना सीखा था। क्या कहता है ये क्वेश्चन, जैसे इस क्वेश्चन को हम समझते हैं और फिर इसी से लिंक करेंगे अपनी Factor Theorem को, उसी को समझ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे find the remainder of a polynomial px। आपको गिवन है कि सर x की power 4 minus 1 is divided by gx x plus 1, ये दूसरा पॉलिनोमियल आपको गिवन है कि आपको बोला जा रहा है कि रिमाइंडर थ्योरम, आप इसका रिमाइंडर फाइंड करो। बाय यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम हम फाइंड कर सकते हैं कब, जब इस पॉलिनोमियल px के अंदर इस दूसरे पॉलिनोमियल gx का डिवाइड किया जाए तो। तो कैसे निकालते हैं कि सर हम यहाँ पे हमने रिमाइंडर थ्योरम के अंदर ये सीखा था कि सर पॉलिनोमियल px जो मुझे गिवन है, क्या दिया, दिया हुआ है आपको, x की पावर 4 माइनस 1 और दूसरा जिसका डिवाइड करना है वो gx मुझे गिवन है कितना सर, x प्लस 1। अब इस पॉलिनोमियल px को डिवाइड करना है gx से और बताना है मुझे क्या, रिमाइंडर। तो बाय यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम, कि हम अगर रिमाइंडर थ्योरम को याद करें तो by using remainder theorem, remainder theorem, remainder theorem क्या कहती है कि रिमाइंडर जो होगा इस पॉलिनोमियल px में gx polynomial का अगर मैं डिवाइड करूं तो रिमाइंडर जो होगा वो क्या होगा कि सर यहां से आप इसे करो जीरो के इक्वल और यहां से आप निकालो x की वैल्यू, x की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस का 1, तो ये माइनस वन x की जो वैल्यू आ रही है ये इस पॉलिनोमियल के अंदर पुट कर दूंगा x की जगह, तो मुझे रिमाइंडर पता लग जाएगा। तो रिमाइंडर क्या होगा, p of x की जगह क्या लिखना पड़ेगा माइनस वन, ये इसका रिमाइंडर बताएगा। तो चलिए रिमाइंडर थ्योरम का यूज करके अगर मैं इसका रिमाइंडर फाइंड आउट करूं तो यहां पे आप लिखोगे sir p of minus one, remainder जो है वो p of minus one that is equal to x की पावर 4, तो x की जगह क्या लिखना है आपको माइनस वन, इसकी पावर कितनी 4 माइनस वन। अब माइनस की पावर अगर एक इवन नंबर होता है तो वो क्या बदल जाएगा, प्लस के अंदर 1 की पावर 4, 1 की पावर कुछ भी कर दो वो तो 1 ही रहेगा। तो पीछे क्या लिखा हुआ है माइनस वन, आपने देखा ये आया कितना रिमाइंडर 0। तो हमें इसमें क्वेश्चन के अंदर रिमाइंडर फाइंड करने के लिए बोला गया था, तो हमने इसका रिमाइंडर फाइंड किया, कितना आया रिमाइंडर 0। अब एक बात बताओ कि अगर रिमाइंडर 0 आया इसका मतलब क्या है। अगर मैं एक और बेसिक सा एग्जाम्पल लूं, जैसे सपोज अगर मैं कहता हूं कि कोई एक नंबर है 30, ठीक है, तो 30 के अंदर अगर मैं 2 का डिवाइड करूं, सोचो जरा, 2 का डिवाइड करूं तो पूरा पूरा चला जाएगा, 15 टाइम्स पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, तो रिमाइंडर क्या बचेगा कि सर रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा। अच्छा, अगर इसी 30 के अंदर अगर मैं 3 का डिवाइड करता तो, तो 3 का डिवाइड करता तो सर पूरा पूरा 10 टाइम्स चला जाता और रिमाइंडर क्या बचता सर, मेरे पास जीरो बचता। इस केस में भी रिमाइंडर जीरो बचता। तो इसका मतलब रिमाइंडर जीरो कब बचता है? क्या मैं कुछ इससे लॉजिक निकाल सकता हूं? तो मैं कहूंगा कि सर अगर आप 30 के फैक्टर्स बोलो तो 30 के फैक्टर्स क्या होते हैं कि सर 2 इंटू थ्री इंटू फाइव, यानी कि सर अगर मैं 30 के अंदर इसके जो गिवन फैक्टर्स हैं अगर मैं उसका डिवाइड करूं तो रिमाइंडर हमेशा क्या मिलता है, जीरो। देख लो यहां पे 30 के अंदर 2 का डिवाइड किया तो रिमाइंडर जीरो मिला, 30 के अंदर 3 का डिवाइड किया तो रिमाइंडर जीरो मिला। अगर आप 30 के अंदर, अगर मैं 30 के अंदर 5 का डिवाइड करूं तो ये पूरा पूरा 6 टाइम चला जाएगा और इस केस में भी आपको रिमाइंडर क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा, रिमाइंडर जीरो मिलेगा। तो आप देख रहे हो कि अगर कोई भी नंबर उस दिए हुए नंबर का क्या है, एक फैक्टर है, गिवन नंबर का एक फैक्टर है, तो उस केस में क्या होता है, रिमाइंडर हमेशा जीरो मिलता है। बस यही है, यही रिमाइंडर थ्योरम से निकल जाती है क्या आपकी Factor Theorem. तो Factor Theorem क्या कहती है कि अगर एक गिवन पॉलिनोमियल के अंदर दूसरे गिवन पॉलिनोमियल का अगर मैं डिवाइड करूं और रिमाइंडर क्या आ जाए, जीरो आ जाए, और रिमाइंडर क्या आ जाए बच्चों, जीरो आ जाए, तो उस केस में मैं कहता हूं कि ये जो पॉलिनोमियल जिसका मैंने डिवाइड किया ना, ये दिए गए दूसरे पॉलिनोमियल का क्या है, एक फैक्टर है। बस यही तो है आपकी Factor Theorem. बात क्लियर हुई? तो रिमाइंडर थ्योरम से कैसे हमने स्विच कर दिया Factor Theorem के ऊपर, बोलो सभी बच्चों को अच्छे से क्लियर हुआ? तो चलिए अब हम Factor Theorem की डेफिनेशन पढ़ लेते हैं कि Factor Theorem क्या कहती है। If px is a polynomial, px क्या है, एक पॉलिनोमियल है of degree n is greater than और इक्वल टू 1। कि सर ये तो रिमाइंडर थ्योरम में भी कंडीशन हमने पढ़ी थी कि डिग्री क्या होनी चाहिए इसकी, 1 या 1 से ज्यादा होनी चाहिए, and a is any real number. तो इस गिवन पॉलिनोमियल px के अंदर अगर मैं x माइनस ए का डिवाइड करूं, कि x माइनस ए का डिवाइड करूं, then x minus a is a factor of px if pa is equal to 0। Pa क्या है, एक तरह से क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, रिमाइंडर को। रिमाइंडर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है, तो मैं कह दूंगा x माइनस ए जो है वो इसका एक फैक्टर है। या मैं अगर ये कहूं कि सर अगर मुझे पता है रिमाइंडर जीरो है तो मैं ये भी कह सकता हूं कि x माइनस ए जो है वो px का एक फैक्टर है। बात उल्टी घुमा फिरा के वही बोल दी गई कि आपको एक पॉलिनोमियल px दिया हुआ है, अगर आप इस पॉलिनोमियल के अंदर x माइनस ए का डिवाइड करो तो जो रिमाइंडर आएगा, रिमाइंडर आएगा वो क्या लिखा जाएगा, PA। अगर मैंने इसके अंदर डिवाइड करा x माइनस ए का और रिमाइंडर आ गया सपोज जीरो, तो मैं कहूंगा x माइनस ए जो है वो क्या है, इस गिवन पॉलिनोमियल px का एक फैक्टर है। या फिर मैं इस तरह से बोलूं कि सर अगर मुझे ये दिया हुआ है कि रिमाइंडर जीरो है तो इसका मतलब x माइनस ए जो है वो इस दिए गए पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है। बात खत्म। बस यही आपकी Factor Theorem.
बात क्लियर हुई। अब देखो इसी को यूज करके हम कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। सबसे पहले Factor Theorem सभी बच्चों को क्लियर हुई, तो एक्सरसाइज 2.4 के अब हम क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करते हैं। जैसे देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने, <clears throat> क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाएगा आपसे Factor Theorem पे बेस्ड एग्जाम के अंदर कि examine whether x plus two is a factor of this given polynomial and this given polynomial, कि क्या x plus two इन दोनों दिए गए पॉलिनोमियल्स का एक फैक्टर है, ये मुझसे पूछ रहा है। तो मुझे पता है सर अगर ये इसका एक फैक्टर है ना तो इसमें डिवाइड करने पर, इस वाले पॉलिनोमियल और इस वाले पॉलिनोमियल के अंदर डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या बचना चाहिए, जीरो बचना चाहिए। तो अगर रिमाइंडर जीरो आ गया, अगर रिमाइंडर जीरो आ गया तो मैं कह दूंगा सर x प्लस टू जो है वो इसका एक फैक्टर है, x प्लस टू जो है वो इसका भी एक फैक्टर है, बात खत्म। तो मैं चेक कर लेता हूं सर मुझे क्या बोल रहा है। पहला एक पॉलिनोमियल मुझे दिया हुआ है, सपोज इसको मैं p डैश x से लिखता हूं और ये पॉलिनोमियल क्या मुझे गिवन है सर, x की power three plus three x square plus का फाइव एक्स प्लस का सिक्स, ये मुझे गिवन है। अब इस पॉलिनोमियल का मुझे चेक करना है क्या x प्लस टू इसका एक फैक्टर है, तो मैं इस पॉलिनोमियल को gx से लिख देता हूं। gx is equal to क्या दिया हुआ है सर, x प्लस टू। अब मुझे क्या फाइंड करना है कि सर क्या ये इसका फैक्टर है, तो इसके लिए क्या निकालूंगा, रिमाइंडर निकालूंगा बाय यूजिंग रिमाइंडर थ्योरम कह लो या Factor Theorem कह लो। तो इससे करते हैं x प्लस टू को, x प्लस टू को इक्वल टू जीरो किया तो यहां से आपके पास x की वैल्यू आ गई, बोलो कितनी, माइनस टू। अब x की वैल्यू माइनस टू जो है वो इस गिवन पॉलिनोमियल के अंदर पुट करता हूं और रिमाइंडर फाइंड करता हूं। तो मेरे पास p dash, p dash minus two की वैल्यू कैलकुलेट करता हूं, देखो रिमाइंडर आ जाएगा कि सर x की वैल्यू लिखी यहाँ पे x की जगह माइनस का टू और इसका cube plus three as it is, then x square लिख रहा है तो x की जगह सर माइनस टू और इसका स्क्वायर प्लस फाइव, x की जगह सर माइनस का टू प्लस का सिक्स। सॉल्व कर दो जरा कि सर माइनस का क्यूब, माइनस का क्यूब करेंगे तो माइनस आएगा, टू का क्यूब करेंगे तो एट आ जाएगा, simple. Plus three as it is, minus का स्क्वायर करेंगे तो प्लस हो जाएगा, टू का स्क्वायर करेंगे फोर हो जाएगा, प्लस और माइनस मल्टीप्लाई होके माइनस फाइव को टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ गया टेन और ये प्लस का सिक्स। तैयार। जरा सॉल्व करें तो ये आएगा माइनस का एट प्लस का ट्वेल्व माइनस का टेन प्लस का सिक्स। जरा चेक करो, देखो प्लस प्लस वाले नंबर एक साथ, माइनस माइनस वाले नंबर एक साथ, तो ट्वेल्व और सिक्सटी सिक्स ऐड होके कितना हो गया, प्लस का एटीन और माइनस का एट और माइनस का टेन, ये माइनस का एटीन। तो रिमाइंडर क्या बच रहा है sir, p dash minus two, remainder क्या बचा, जीरो बचा। जैसे ही रिमाइंडर जीरो आया, जैसे ही रिमाइंडर जीरो आया तो मैं कह दूंगा सर रिमाइंडर जीरो है तो Factor Theorem से हम बोलेंगे कि सर ये जो पॉलिनोमियल जी एक्स की वैल्यू हमें x प्लस टू जो दी हुई है ये इस दिए गए पॉलिनोमियल p डैश एक्स का एक फैक्टर है। तो हम कह देंगे यस सर ये इस पॉलिनोमियल का तो एक फैक्टर है, यस ये इसका एक फैक्टर है। अब इसके लिए भी चेक करना है सर टू एक्स प्लस का फोर इस पॉलिनोमियल के लिए भी चेक करना है, तो चलो कर देते हैं कि सर इस पॉलिनोमियल को अगर मैं सपोज रिप्रेजेंट करूं पी एक्स से, जिसकी वैल्यू मुझे दी हुई है टू एक्स प्लस का फोर, तो इसका रिमाइंडर फाइंड करके देखता हूं। अगर मैं इस पॉलिनोमियल के अंदर x plus two का डिवाइड करूं तो रिमाइंडर अगर जीरो आ गया तो मैं कह दूंगा ये x plus two जो है ना ये इसका भी एक फैक्टर है बाय यूजिंग Factor Theorem. तो यहाँ पे x की वैल्यू मुझे क्या पुट करनी है, माइनस टू। तो minus two x is equal to minus two, अगर मैं x is equal to हम अगर पुट करें यहाँ पे, तो अगर मैंने लिखा x is equal to minus two इसमें, तो रिमाइंडर आएगा मेरे पास p of minus two which is equal to two. x की जगह आप लिख दोगे माइनस का टू प्लस का फोर, बोलो माइनस टू से टू मल्टीप्लाई होके कितना हो गया, माइनस का फोर, ये पीछे प्लस का फोर कैलकुलेट होके कितना आया, जीरो। आपने देखा सर इस केस में p of minus two की वैल्यू कितनी आ गई, जीरो आ गई। तो यहां पे भी रिमाइंडर अगर जीरो आया, अगर यहां पे भी रिमाइंडर जीरो आया तो मैं कह दूंगा सर ये इसका भी एक फैक्टर है। तो बोलो क्या आपने एग्जामिन कर दिया, क्या आपने चेक कर दिया कि सर ये x plus two जो मुझे पॉलिनोमियल दिया हुआ है ये इन दोनों गिवन पॉलिनोमियल्स का एक फैक्टर है। कैसे निकाला, Factor Theorem का यूज करके कि सर इसके अंदर डिवाइड करके मैंने रिमाइंडर चेक करा, रिमाइंडर दोनों में जीरो आया। जैसे ही रिमाइंडर जीरो आया तो मेरे दिमाग में क्लिक हो गया sir by using Factor Theorem कि ये इसका एक फैक्टर है। क्वेश्चन सॉल्व, पहला क्वेश्चन हमने समझ लिया। और क्वेश्चंस करके देखते हैं और प्रैक्टिस करके देखते हैं, देखिए और किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे। जैसे आपसे ये बोल दिया find the value of k। अब देखो इस तरह के क्वेश्चंस कई बार एग्जाम में आपको देखने को मिलेंगे कि आपको k की वैल्यू फाइंड करने के लिए बोलेगा और दिया हुआ है if x minus one is a factor of this given polynomial, कि अगर x minus one इस दिए हुए पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है, इस दिए गए पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है, तो आप k की वैल्यू मुझे फाइंड करके बताओ। तो k की वैल्यू निकाल देते हैं। सर मुझे दे रहा है कि एक पॉलिनोमियल ये मुझे दिया हुआ है, सपोज इसे लिखता हूं px से, लेट कर लिया px is equal to मुझे गिवन है फोर एक्स क्यूब प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का k, ये मुझे दिया हुआ है। ठीक है, इसमें मुझे k की वैल्यू फाइंड करनी है कि मुझे यहाँ पे इसके अंदर सर k की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है, जबकि दिया हुआ क्या है, इसका एक फैक्टर मुझे पता है x minus one, कि gx जो है ना, gx इसकी वैल्यू मुझे दी हुई है x minus one, ये क्या है, इस दिए गए पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है। तो मुझे पता है अगर सर ये इसका फैक्टर है तो gx से जब मैं इसको डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर कितना बचना चाहिए, जीरो बचना चाहिए। तो रिमाइंडर निकालने के लिए मैंने इस gx polynomial जिसका मैं डिवाइड करूंगा इसे किया जीरो के इक्वल। तो यहां से आप कहोगे कि सर x की वैल्यू आ गई कितनी, वन। अब x की वैल्यू वन मैं क्या करूंगा रिमाइंडर फाइंड करने के लिए इसके अंदर पुट कर दूंगा। तो यहां से कहोगे रिमाइंडर Remainder is equal to P of one is equal to क्या होगा, जीरो, इज इक्वल टू क्या होगा, zero, by using factor theorem. Factor theorem से हम कह देंगे कि सर अगर ये हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है x minus one इसका एक फैक्टर है, अगर फैक्टर है तो सीधी सी बात है रिमाइंडर जीरो आना चाहिए। अब रिमाइंडर जीरो है तो आप इसमें पुट करो कि सर p of minus one लिखोगे सर फोर एक्स की जगह आप क्या लिखोगे सर वन उसका क्यूब प्लस का थ्री एक्स की जगह क्या लिखोगे वन उसका स्क्वायर माइनस का फोर एक्स की जगह क्या लिखोगे वन प्लस का के, और ये इक्वल है किसके, जीरो के। P of one की वैल्यू लिखी। अब इसको सॉल्व कर दो। देखो नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, फोर वन का क्यूब करोगे तो वन ही रहेगा, एज इट इज रह गया फोर, प्लस थ्री वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही रहेगा, उसको थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो ये थ्री ही रह जाएगा। फोर को माइनस वन, माइनस फोर को वन से किया तो ये माइनस का फोर प्लस का k is equal to zero. ठीक है, जरा सॉल्व करें कि सर ये प्लस का फोर माइनस का फोर तो कट गया, तो हमारे पास k की वैल्यू क्या आ जाएगी, इस थ्री को प्लस थ्री को उधर भेज देता हूं तो ये आ जाएगा माइनस का थ्री। क्या आपको k की वैल्यू ही फाइंड करनी थी? क्या आपको k की वैल्यू ही फाइंड करनी थी? हमने कर दी, बोलो ये हो गया इसका आंसर। k की वैल्यू हमने फाइंड कर दी, k की वैल्यू आ गई माइनस का थ्री, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व। और क्वेश्चंस करके देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, अब देखो Factor Theorem से हम यहाँ पे अब फैक्टराइजेशन पे भी बात करने वाले हैं, क्योंकि हमारा टॉपिक क्या था, Factor Theorem और Factorisation of Polynomial. तो ये आपको एक पॉलिनोमियल गिवन है, पॉलिनोमियल गिवन है, आपको इसके फैक्टर्स निकालने, फैक्टराइजेशन मेथड करना है। तो फैक्टराइजेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, कैसे करें सर, बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन उसमें से सबसे इजी जो है वो मिडिल टर्म को स्प्लिट करने वाला है। तो हमें एक पॉलिनोमियल दिया हुआ है सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का सेवनटीन एक्स प्लस का फाइव, ये मुझे गिवन है। अब मुझे इसके फैक्टर्स निकालने हैं, तो इसके लिए मैं क्या करता हूं, तरीका सीखना कि सर एक्स स्क्वायर का जो कॉफिशिएंट है that is six और जो कांस्टेंट है फाइव, इन दोनों को करो आप मल्टीप्लाई। तो मल्टीप्लाई विद साइन, ये भी देखो प्लस का, ये भी प्लस का, तो सिक्स और फाइव मल्टीप्लाई होके कितना आ गया सर थर्टी। ये रफ में करूंगा, ठीक है, थर्टी आया इनको मल्टीप्लाई करने पे। अब थर्टी के मुझे ऐसे दो फैक्टर्स करने हैं, ऐसे दो फैक्टर्स मुझे बताने हैं जिन्हें ऐड करने पर, ये ऐड करना क्यों बोला, क्योंकि सर यहां पे साइन किसका है, प्लस का है। अगर साइन प्लस का है तो मैं कहूंगा ऐड करने पर, कि अगर कांस्टेंट टर्म माइनस की होती तो मैं कहता सब्ट्रैक्ट करने पर, ठीक है। तो आप बोलोगे सर इस थर्टी के ऐसे दो फैक्टर्स करने हैं जिन्हें ऐड करने पर कितना मिल जाए, प्लस का सेवनटीन मिल जाए। तो शुरू करें फैक्टर्स करना कि अगर फैक्टर की शुरुआत करूं, सबसे पहले मैं वन लिखता हूं, तो वन को किससे मल्टीप्लाई करूं कि मुझे थर्टी मिल जाए, तो आप कहोगे सर वन को थर्टी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तब आपको थर्टी मिलेगा। लेकिन इनको मल्टीप्लाई करने पे 30 तो मिल गया, क्या इन्हें ऐड करने पर, जो आपने दूसरा स्टेटमेंट बोला था कि ऐड करने पर क्या आपको प्लस का 17 मिल सकता है, मैंने कहा नहीं सर ये नहीं मिल सकता, तो ये इसका फैक्टर होना पॉसिबल नहीं है। देखिए अगर वन के बाद नेक्स्ट नंबर क्या आता है आपका टू, तो टू को किससे मल्टीप्लाई करूं तो मुझे थर्टी मिल जाए, तो टू को आप बोलोगे सर फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करो तो आपको थर्टी मिल जाएगा। अब टू और फिफ्टीन को ऐड करने पर क्या प्लस का सेवनटीन मिलता है? जरा देखो गौर से, हाँ सर मिल रहा है। टू और फिफ्टीन दोनों को अगर मैं ऐड करूं ना तो मुझे प्लस का सेवनटीन मिल जाएगा। ये भी प्लस का और ये भी प्लस का होना चाहिए। अब इनके आगे देखो वेरिएबल अगर x है तो यहाँ पे भी x लगा दिया, यहाँ पे भी x लगा दिया। ये मिडिल टर्म जो थी ये आपकी स्प्लिट हो चुकी है, इसी को तो हम मिडिल टर्म स्प्लिटिंग मेथड के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे आपने लिखा सर ये six x square as it is रह गया, प्लस का सेवनटीन एक्स को ब्रेक कर दिया आपने, प्लस का टू एक्स प्लस का फिफ्टीन एक्स प्लस का फाइव एज इट इज. अब देखो आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, फर्स्ट टू टर्म में से क्या कॉमन आ सकता है कि सर टू कॉमन आ सकता है, और क्या कॉमन आ सकता है सर एक्स कॉमन आ सकता है। कॉमन निकाला तो ये बचा मेरे पास थ्री एक्स प्लस का वन प्लस इन दोनों टर्म्स में से क्या कॉमन आ सकता है कि सर फाइव कॉमन आ सकता है, तो कॉमन निकाला तो क्या बचा सर थ्री एक्स प्लस का वन। अब आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, जो दोनों ब्रैकेट हैं सेम आए हैं, सेम आना जरूरी है, ये आपका चेक हो जाता है कि हाँ सर दोनों ब्रैकेट्स जो हैं वो सेम है या नहीं है। तो दोनों ब्रैकेट्स मेरे पास सेम है, मैंने कहा सर थ्री एक्स प्लस का वन और दूसरा ब्रैकेट बन गया मेरे पास टू एक्स प्लस का फाइव, तो ये क्या हो गए फैक्टर्स हो गए कि गिवन पॉलिनोमियल, ये जो मुझे सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस का सेवनटीन एक्स प्लस का फाइव, ये जो पॉलिनोमियल मुझे गिवन था इसके फैक्टर्स मुझे फैक्टराइज करने बोला था, मैंने इसको फैक्टराइज कर दिया। ये इसका आंसर, ये इस क्वेश्चन का आंसर। बोलो क्लियर हुआ सभी बच्चों को अच्छे से समझ में आया? क्वेश्चन नंबर थ्री ये भी सॉल्व। और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके देखते हैं कि और किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। देखो अब की बार आपको फैक्टराइज करने बोला है, लेकिन जरा गौर करें सब, जरा पिछले वाले क्वेश्चन को देखो। आपसे अगर बच्चों मैं ये पूछूं कि ये जो पॉलिनोमियल है ये कौन सा पॉलिनोमियल है, आप बोलोगे सर नंबर ऑफ टर्म्स के अकॉर्डिंग पूछ रहे हो या डिग्री के अकॉर्डिंग पूछ रहे हो, तो आपने, मैंने कहा कि सर मैं तो नंबर ऑफ टर्म्स के अकॉर्डिंग अगर बताऊं तो इसे ट्राइनोमियल कहूंगा क्योंकि तीन टर्म्स हैं। लेकिन अगर आप डिग्री के अकॉर्डिंग पूछ रहे हो तो डिग्री तो इसकी मैक्सिमम पावर टू है वेरिएबल की, तो इसे क्वाड्रेटिक कहूंगा। तो अगर वेरिएबल की या मैं ये कहूं पॉलिनोमियल की, पॉलिनोमियल की डिग्री अगर टू है तो उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होते हैं सर, दो होते हैं। अगर पॉलिनोमियल की डिग्री तीन होगी तो उसके फैक्टर्स कितने होंगे, तीन होंगे। बात क्लियर हुई? अगर डिग्री उसकी फोर है तो उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे सर, फोर होंगे।
देखते ही क्वेश्चन अगर मान लो आपसे इस तरह का दे दिया जाए कि सर ये क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल आपको दे दिया और पूछे बताओ इसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे, फैक्टर फाइंड नहीं करना, बस नंबर्स पूछ रहा है, तो आप तुरंत आंसर दे सकते हो कि सर अगर उसकी डिग्री टू है तो उसके नंबर ऑफ फैक्टर्स टू होंगे, अगर डिग्री थ्री है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स थ्री होंगे, अगर डिग्री फोर है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स फोर होंगे, अगर डिग्री हंड्रेड है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स भी हंड्रेड होने हैं। बात क्लियर। अब देखो अगला क्वेश्चन जो आपको दिया हुआ है, ये चीज मैंने क्यों बताई, क्योंकि यहां पे अब आपको डिग्री कितनी दिख रही है। सबसे पहले ये पॉलिनोमियल की देखो कि सर इस पॉलिनोमियल की डिग्री मुझे दिख रही है थ्री। अगर पॉलिनोमियल की डिग्री थ्री है तो आप कहोगे इसके फैक्टर्स कितने होंगे, सर थ्री फैक्टर्स होंगे। कितने फैक्टर होंगे, थ्री फैक्टर होंगे। जब फैक्ट जब डिग्री टू थी, एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल था, तब तो हमने मिडिल टर्म स्प्लिट करके कर दिया, लेकिन जब डिग्री थ्री होगी तो उस केस में हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले अजम्पशन लगाते हैं कि सर यहाँ पे ये जो पॉलिनोमियल मुझे गिवन है ना, जरा सीखना कि सर ये जो पॉलिनोमियल पहले मैं लिखता हूं यहाँ पे कि सर मुझे एक पॉलिनोमियल दिया हुआ है एक्स क्यूब माइनस का twenty three x square plus का one forty two x minus का 122। ये एक पॉलिनोमियल मुझे गिवन है वेरिएबल x के अंदर, तो लिखूंगा कैसे, px से, ठीक है। अब सबसे पहले मैं एक बार हिट एंड ट्रायल मेथड लगाऊंगा। हिट एंड ट्रायल क्या होता है कि सर ये वेरिएबल जो है, अब ये वेरिएबल है, वेरिएबल की तो कोई भी वैल्यू हो सकती है, वेरी करती है, इनफाइनाइट वैल्यूज है, जीरो भी हो सकता है, प्लस वन भी हो सकता है, माइनस वन भी हो सकता है, plus two, minus two, plus three, minus three, कुछ भी वैल्यूज हो सकती है, इनफाइनाइट मैनी वैल्यूज है। तो मैं क्यों ना सबसे पहले हिट एंड ट्रायल करके देखूं कि सर कोई भी एक वैल्यू पुट करके देखूं एक्स की, क्या वो जीरो हो जाएगा। अगर जीरो हो गया, अगर जीरो हो गया उस वैल्यू को पुट करने पे, इसका मतलब वो इसका क्या होगा, फैक्टर होगा। यही तो अभी हमने Factor Theorem में पढ़ा था। तो यहाँ पे अगर मैं सबसे पहले मैं शुरू करता हूं जैसे जीरो से, तो अगर मैं x equal to zero put करूं तो इस पॉलिनोमियल की देखता हूं कि वैल्यू क्या होगी, p zero, x की जगह जीरो लिखना है तो जीरो का क्यूब, जीरो का cube minus twenty three into zero का square plus one forty two into zero minus का 120। अब आप बोलोगे सर जीरो का क्यूब तो जीरो हो गया, जीरो का स्क्वायर भी जीरो होगा, जिसे 23 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये भी जीरो हो गया, पीछे 142 को जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो वो भी जीरो हो गया, तो ये भी आपके पास प्लस जीरो और पीछे बचा माइनस का 120। क्या 120 जीरो के इक्वल आया? नहीं सर, ये जीरो के इक्वल नहीं हुआ, ये जीरो के इक्वल नहीं हुआ, तो जीरो के इक्वल नहीं हुआ तो इसका मतलब x is equal to zero इसका एक फैक्टर नहीं है। ऐसे ही और करके देखते हैं सर, अब मैंने जीरो रखा तो उसके बाद आप हिट एंड ट्रायल में क्या करोगे, x की वैल्यू अब वन पुट करके देखता हूं, तो मैं लिखूंगा सर p of one. अगर p of one यहां पे पुट करूं, p of one यहां पे पुट करूं कि सर x की जगह वन लिखना है, तो x का क्यूब यानी कि वन का क्यूब माइनस का 23 x का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर प्लस का टू, एक्स की जगह सर वन, पीछे माइनस का 122। जरा सॉल्व कर के देखिए, वन का क्यूब वन सही है, वन का स्क्वायर करूंगा तो भी वन आएगा, उसे 23 से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये माइनस का 23 एज इट इज रह जाएगा। 142 को आप वन से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का 142 और पीछे से माइनस का 120। अब प्लस प्लस वाले नंबर माइनस माइनस वाले नंबर एक साथ हो जाएंगे। तो देखा जरा कि सर ये प्लस वाले 142 और 1 बोलो कितने हो गए, 143 हो गए, और माइनस वाले 1 माइनस का 23 और माइनस का 120 कितने हो गए सर, माइनस का 123, 143 हो गए। तो P of 1 की वैल्यू कितनी आ गई सर, जीरो आ गई। आपने देखा कि सर जैसे ही मैंने x की वैल्यू 1 पुट करी, x की वैल्यू 1 पुट करी तो इस पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो गई, यानी कि जीरो ये क्या हो गया एक तरह से रिमाइंडर। अब रिमाइंडर अगर जीरो मिला मुझे तो इसका मतलब क्या हुआ कि sir x is equal to one इसका क्या है, एक जीरो है, इसका क्या है, एक जीरो है। x is equal to one रखने पर ये पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो गया, तो इसका मतलब ये इसका जीरो है। तो फैक्टर क्या होगा कि सर इस वन को आप इधर ले चलो तो ये आ जाएगा मेरे पास इसका एक फैक्टर x माइनस वन। एक फैक्टर तो पता लग गया सर। आपने कहा था इसकी डिग्री थ्री है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स होने चाहिए इसके थ्री, उन थ्री में से एक फैक्टर अभी मुझे पता लगा है। अब बाकी के दो कैसे निकाल लूं, जरा दिमाग से खेलेंगे सर, दिमाग से खेलेंगे। अच्छा एक बात बताओ कि अगर बच्चों मैं कहता हूं कि सर थर्टी एक कोई नंबर है, अगर थर्टी कोई एक नंबर है, अब थर्टी का एक फैक्टर अगर सपोज मैं आपको बता दूं, आपको हो सकता है इसके सभी फैक्टर्स पता होंगे, लेकिन फॉर एजम्पशन अगर मैं आपको बोलूं कि सर थर्टी का एक फैक्टर जो है वो क्या है, टू है, तो आप से पूछूं कि बाकी के दो फैक्टर्स आप कैसे निकालोगे, तो आप बोलोगे सर थर्टी का जो एक फैक्टर टू है ना, इसका एक फैक्टर टू है, उससे मैं इसको करता हूं डिवाइड, डिवाइड करूंगा तो मेरे पास आएगा यहाँ पे क्वेश्चन जो आएगा कितना, फिफ्टीन। टू से डिवाइड करो तो फिफ्टीन आया। अब इस फिफ्टीन के मैं क्या कर दूंगा सर, फैक्टर्स कर दूंगा, फिफ्टीन के फैक्टर बोलूंगा सर थ्री इंटू फाइव, तो इसका एक फैक्टर तो आपने मुझे बताया था सर टू है, रिमेनिंग टू फैक्टर्स क्या हो गए थ्री और फाइव। कैसे निकले कि सर जो फैक्टर मुझे पता लगा ना, मुझे जो गिवन था, ये जो मुझे पता था थर्टी का एक फैक्टर टू है, तो मैंने क्या किया थर्टी के अंदर टू का डिवाइड कर दिया, जो जो यहाँ पे क्वोशेंट आया, जो डिवाइड करने पे आया, उसके फिर मैंने फैक्टर्स कर दिए, फैक्टर करते ही मुझे इसके ओवरऑल सभी फैक्टर्स पता लग गए। तो वही चीज यहाँ पे है कि ये जो पॉलिनोमियल मुझे दिया हुआ है इसका एक फैक्टर मुझे पता है x माइनस वन। अब अगर मैं इस पी एक्स के अंदर x माइनस वन का डिवाइड करूं तो जो क्वोशेंट आएगा, जो भी क्वोशेंट आएगा, सपोज उसे qx लिख देता हूं और उस क्वोशेंट के मैं कर दूं अगर फैक्टर्स, तो मुझे इसके रिमेनिंग टू फैक्टर्स भी पता लग जाएंगे।
बात खत्म सर, खेल खत्म। इसी तरह से एक फैक्टर तो मुझे पता लग गया, रिमेनिंग टू फैक्टर क्वोशेंट से मैं निकाल सकता हूं, कर देंगे सर। देखो तो अब हम यहाँ पे इसी के जरिए करते हैं, इसको अगले पेज पे कर रहा हूं कि मैंने क्या कहा सर, x माइनस वन, इससे मुझे डिवाइड करना पड़ेगा इस दिए गए पॉलिनोमियल को। ये पॉलिनोमियल क्या दिया हुआ है सर, x की पावर थ्री माइनस का twenty three x square plus का one forty two x minus का वन ट्वेंटी, ये मुझे गिवन है। अब इसके अंदर डिवाइड करके देखो, डिवाइड करते हैं, कैसे डिवाइड करते हैं सर, हमने सीखा भी था कि सबसे पहले इसकी जो फर्स्ट टर्म और इसकी फर्स्ट टर्म को डिवाइड करेंगे। इसकी फर्स्ट टर्म है एक्स क्यूब, जिसके अंदर फर्स्ट टर्म एक्स का मैं डिवाइड करूंगा तो कितना बचेगा मेरे पास, एक्स स्क्वायर। कहां लिखूंगा इसे, यहां पे एक्स स्क्वायर लिखा, ठीक है। अब एक्स स्क्वायर जो लिखा है इसे एक एक करके इन दोनों से मल्टीप्लाई, तो एक्स स्क्वायर को पहले एक्स से मल्टीप्लाई किया तो आपके पास आया एक्स क्यूब, फिर एक्स स्क्वायर को वन से मल्टीप्लाई किया तो आएगा माइनस का एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर वाली टर्म के नीचे एक्स स्क्वायर, एक्स क्यूब वाली टर्म के नीचे एक्स क्यूब लिखा आपने। अब देखो जरा क्या आप करोगे, अब डिवाइड जैसे हम करते हैं सर, इसके सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करते वक्त साइन चेंज, प्लस का बदल गया माइनस में, माइनस का चेंज हो गया प्लस के अंदर, ये कट गए। क्या बचा आपके पास कि सर इसको सॉल्व करने पर हमारे पास बचा माइनस का twenty two x square plus का one forty two x minus का one twenty is equal to, अब ये आपके पास बचा। अब देखो इधर से फर्स्ट टर्म क्या है, आगे डिवीजन करने के लिए हमने इसका फर्स्ट टर्म उठाया है ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर, इधर से फर्स्ट टर्म क्या है सर एक्स, तो बोलो क्या लिखोगे सर, माइनस का ट्वेंटी टू एक्स, करेक्ट है। अब ये माइनस ट्वेंटी टू एक्स को कहां लिखना है सर, इधर लिखना है, तो माइनस का ट्वेंटी टू एक्स, माइनस का ट्वेंटी टू एक्स इधर पुट कर दिया। अब माइनस ट्वेंटी टू एक्स को एक एक करके पहले एक्स से फिर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो माइनस ट्वेंटी टू एक्स को अगर आप एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो बोलो क्या आएगा, माइनस का ट्वेंटी टू एक्स स्क्वायर। फिर माइनस का ट्वेंटी टू एक्स को अगर आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सबसे पहले माइनस और माइनस प्लस, अच्छा ट्वेंटी टू को वन से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी टू एक्स पीछे लग गया, करेक्ट है। अब क्या करते हैं सर, इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में इन्हें सब्ट्रैक्ट करते हैं। जब भी सब्ट्रैक्ट करते हैं साइन हमेशा चेंज, तो माइनस का बदल गया प्लस के अंदर, प्लस का चेंज हो गया माइनस के अंदर। फर्स्ट टर्म हमेशा की तरह कैंसिल। सेकंड टर्म देखो आपके पास 142 में से अगर 22 आप माइनस करोगे तो आपके पास बचा प्लस का 120x, पीछे माइनस का 120। अब आगे डिवीजन कैसे होगा कि इधर से जो फर्स्ट टर्म है 120x, इधर से फर्स्ट टर्म x, क्या बचा, x से x कैंसिल होके बोलो 120 बच गया, प्लस का 120 कहां लिखा जाएगा सर, 120 यहां पे लिखा जाएगा, ठीक है। अब 120 को एक एक करके इन दोनों से मल्टीप्लाई, तो 120 को x से मल्टीप्लाई करूंगा 120x, 120 को माइनस वन से मल्टीप्लाई करूंगा माइनस का 120। देखो क्या बचेगा सर? साइन चेंज करूंगा माइनस करते समय, तो ये माइनस में, ये प्लस में, ये कट गया, ये कट गया, रिमाइंडर जीरो आया। रिमाइंडर जीरो आना चाहिए था क्या? आना चाहिए था ना, क्योंकि सर हमने अभी थोड़ी देर पहले तो निकाला था x माइनस वन जो है वो इसका एक फैक्टर है, तो फैक्टर होता है तो रिमाइंडर जीरो ही बचता है। रिमाइंडर जीरो बचा, हमने इसका मतलब डिवीजन भी सही किया है। अब हमारे पास ये टर्म आ गई, इसके क्या करूंगा मैं, अब फैक्टर करूंगा। तो यहां पे अगर मैं <clears throat> बोलूं कि सर मुझे यहां पे qx की वैल्यू पता लग गई, that is equal to x square minus का 22x प्लस का 120। अब हम इसके फैक्टर्स कर दें, अभी हमने सीखा तो था, अभी हमने जस्ट इससे पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर किया था, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ये, तो क्वाड्रेटिक सॉरी क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है ये, इक्वेशन नहीं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल है। तो इसके कितने फैक्टर्स होंगे सर? दो। निकाल देते हैं, कैसे करते हैं सर? इसका फर्स्ट x का कोएफिशिएंट और कांस्टेंट, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देखा कितना आया सर, 120 आया। अब 120 के ऐसे दो फैक्टर्स जिन्हें ऐड करने पर माइनस का 22 मिल जाए, आप शुरू करोगे 1 से तो 1 को मल्टीप्लाई करोगे 120 से, लेकिन इनको ऐड करने पर सर कैसे भी माइनस का 22 नहीं आ सकता। अगर मैं दूसरा लिखूं तो सर यहां पे दो, इसको मल्टीप्लाई करोगे आप 60 से, सर ये भी नहीं होगा, ये भी तो नहीं आ रहा। तो ऐसे इसके फैक्टर्स जब आप फाइंड आउट करोगे तो आपके पास फैक्टर्स क्या आ जाएंगे सर, 12 और 10 दोनों को साइन माइनस के हो जाएंगे, 12 और 10, 12 और 10। तो ये दोनों अगर इसके फैक्टर्स हुए तो आप नेक्स्ट स्टेप में लिखोगे सर एक्स स्क्वायर माइनस का 10x माइनस का 12x प्लस का 120। बोलो फर्स्ट टू टर्म्स में से कॉमन आया सर x, बचा क्या x माइनस टेन। फिर इधर इन दोनों टर्म्स में से क्या कॉमन लोगे सर, माइनस का 12, बचा क्या सर x माइनस टेन। दोनों ब्रैकेट सेम है, बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सेम आ रहे हैं, तो हमने सही किया है। तो यहां से देखो एक ब्रैकेट तैयार हुआ x माइनस टेन, दूसरा ब्रैकेट तैयार हुआ x माइनस ट्वेल्व। तो रिमेनिंग टू फैक्टर्स आपको पता लग गए, तो आपको इसके तीनों फैक्टर्स अब लिख दोगे कि सर इसका पहला फैक्टर एक तो हमने बताया ही था सर, क्या था x माइनस वन, दूसरा फैक्टर हमने इसका निकाल दिया x माइनस टेन, और तीसरा फैक्टर अभी हमने पता किया that is x minus twelve, x minus twelve. तो ये तीनों क्या हो गए, इसके फैक्टर्स हो गए। हमने क्वेश्चन की शुरुआत में ही बोला था कि सर इसकी डिग्री थ्री है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स भी तीन आनी चाहिए, तीनों फैक्टर्स हमने कैलकुलेट कर दिए। क्वेश्चन सॉल्व, क्वेश्चन सॉल्व और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके देखते हैं। देखो अब आपसे अगला क्वेश्चन क्या कहता है, determine which of the following polynomial has x plus one a factor. First part ये पॉलिनोमियल मुझे दे रहा है, क्या x प्लस वन इस दिए गए पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है? तो सर अभी हमने सीखा था बाय यूजिंग Factor Theorem कि अगर ये इसका एक फैक्टर है तो रिमाइंडर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो मैं क्या करता हूं सर, ये जो पॉलिनोमियल मुझे गिवन है ना, X cube plus का एक्स स्क्वायर प्लस का x प्लस का वन। इस पॉलिनोमियल के अंदर मैं x प्लस वन, इस पॉलिनोमियल को अगर मैं लिख दूं किससे सर, पी एक्स से, तो इसके अंदर मैं क्या करूंगा सर, दूसरा पॉलिनोमियल जी एक्स इसका डिवाइड करूंगा और रिमाइंडर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। अगर जीरो आ गया तो मैं कह दूंगा हाँ सर ये इसका फैक्टर है। तो आप रिमाइंडर निकालने के लिए gx को करोगे पहले जीरो के इक्वल, यहां से निकालोगे सर x की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन, तो x is equal to minus one मैं क्या करता हूं इस पॉलिनोमियल के अंदर पुट कर देता हूं। So x is equal to minus one put करने पर ये पॉलिनोमियल p of minus one की वैल्यू जो होगी वो रिमाइंडर के बराबर होगी, रिमाइंडर के बराबर होगी, और ये कितना होना चाहिए, जीरो। अगर ये जीरो आया ना तो मैं कहूंगा हाँ सर ये x प्लस वन जो है इसका एक फैक्टर है बाय यूजिंग Factor Theorem. तो मैं कैलकुलेट करता हूं p of minus one which is equal to one की जगह आप क्या लिखोगे, माइनस वन इसका क्यूब प्लस का एक्स स्क्वायर यानी कि माइनस वन का स्क्वायर प्लस का एक्स यानी कि सर माइनस का वन पीछे प्लस का वन। बोलो सॉल्व कर दे, माइनस वन का क्यूब माइनस का क्यूब माइनस वन का क्यूब वन, प्लस का साइन एज it is, minus का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर वन, फिर पीछे माइनस का वन ये प्लस का वन, देखो ये minus one plus one minus one plus one, cut कटा के कितना आया जीरो। तो p of minus one की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास, जीरो। रिमाइंडर कितना आया आपके पास, जीरो। अगर रिमाइंडर जीरो होता है तो मैं कह देता हूं सर यस बिल्कुल डेफिनेटली ये इसका एक फैक्टर है। Yes sir x plus one जो है वो इस गिवन पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है। क्वेश्चन सॉल्व। यही तो हमें एग्जामिन करने के लिए बोल रहा था, यही तो हमें डिटरमाइन करने के लिए बोल रहा था, हमने कर दिया, इजीली सॉल्व हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का फर्स्ट पार्ट हमने देखा, अगला देखते हैं determine which of the following, इसका सेकंड पार्ट आपको फिर से दिया हुआ है x प्लस वन क्या इस गिवन पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है। तो मैं इस पॉलिनोमियल को अगर लिखूं सबसे पहले तो मुझे एक पॉलिनोमियल पी एक्स गिवन है, बोलो कितना सर, x की power four plus three x square plus plus three x cube है पहले, फिर प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का x और प्लस का वन। अब इसमें आप क्या करोगे सर, जी एक्स जो मुझे गिवन है g x is equal to x plus one, इसे करूंगा जीरो के इक्वल। फटाफट से आप बताओगे सर x की वैल्यू माइनस वन, एक्स की वैल्यू माइनस वन रखने पर ये पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल अगर आया तो बिल्कुल इसका फैक्टर है, अगर जीरो के इक्वल नहीं आया तो इसका फैक्टर नहीं है। तो मैं इसकी वैल्यू फाइंड कर देता हूं, p of minus one कितना आएगा सर, वन एक्स की जगह लिखना है माइनस वन इसकी पावर फोर प्लस का थ्री एक्स की जगह सर माइनस वन इसका क्यूब प्लस का थ्री एक्स की जगह सर माइनस वन इसका स्क्वायर प्लस का एक्स की जगह सर माइनस वन और ये प्लस का वन। सॉल्व कर दो, माइनस की पावर फोर माइनस की पावर फोर प्लस हो जाएगा, वन की पावर फोर वन प्लस थ्री माइनस की पावर माइनस, माइनस की पावर ऑड नंबर है तो एक माइनस ही रहेगा, वन की क्यूब तो वन रह जाएगा, ये प्लस थ्री माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, वन का स्क्वायर वन हो गया, प्लस माइनस माइनस का वन और ये पीछे प्लस का वन। ठीक है, जरा देखें तो सर ये माइनस वन प्लस वन ये तो कट गए, क्या बच रहा है यहाँ पे, ये प्लस का वन, थ्री को माइनस वन से करा तो ये आया माइनस का थ्री, थ्री को प्लस वन से करा तो ये आया प्लस का three, minus three plus three cut गए, लेकिन बचा क्या मेरे पास वन। तो p of माइनस वन की वैल्यू कितनी आई one, which is not equal to zero. और अगर ये जीरो के इक्वल नहीं है तो इसका मतलब ये इसका फैक्टर भी नहीं है। जीरो के इक्वल होता तो मैं कहता ना फैक्टर है, तो मैं कह दूंगा sir no, this is not a factor of this given polynomial. बोलो सेकेंड पार्ट भी आपने समझ लिया, क्वेश्चन फाइव सॉल्व। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आपके सामने, check whether gx is a factor of px by factor theorem. कि सर क्या ये gx जो है वो इस गिवन पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है, मुझे Factor Theorem का यूज करते हुए चेक करना है। तो देखो इसमें क्या करना है हमें, सबसे पहले x प्लस वन इसे करोगे आप जीरो के इक्वल, तो यहां से आपके पास आएगी x की value which is equal to minus का वन। अब x is equal to minus one रखने पर अगर ये पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो गया तो मैं कह दूंगा हाँ सर ये इसका एक जीरो है। तो यहां पे इस पॉलिनोमियल px के अंदर जिसकी वैल्यू मुझे दी हुई है टू एक्स क्यूब प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का वन, ये मुझे गिवन है। इसके अंदर क्या करते हैं हम, x is equal to क्या पुट करेंगे सर, माइनस का वन। माइनस का वन पुट करने पर p of माइनस वन कितना आता है ये मुझे चेक करना है, क्या ये इसका जीरो होगा या नहीं होगा, चेक कर लेते हैं। तो two as it is, x की जगह आपने माइनस वन इसका क्यूब प्लस x की जगह आपने माइनस वन इसका स्क्वायर माइनस का टू, x की जगह सर माइनस वन और ये पीछे माइनस वन। ठीक है, करें सॉल्व इसको तो कितना आता है sir, two as it is, minus का क्यूब माइनस वन का क्यूब वन एज इट इज लिख दिया, प्लस माइनस का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर वन, माइनस और माइनस प्लस का टू और ये पीछे माइनस का वन। बोलो कितना, टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो ये आया माइनस का टू, वन को वन से किया तो ये प्लस का वन, पीछे है प्लस का टू और ये माइनस का वन। देखो कितना आ रहा है, गेम बन गया क्या कि सर ये प्लस का टू माइनस का टू कट गए, प्लस का वन माइनस का वन ये भी कैंसिल आउट, तो बचा क्या रिमाइंडर जीरो बचा। तो p of माइनस वन की वैल्यू कितनी आई, जीरो के इक्वल आई, तो इसका मतलब रिमाइंडर जीरो आ रहा है, और रिमाइंडर जीरो आता है तो मैं कहता हूं यस दिस इज डेफिनेटली एक factor of this given polynomial. So यहां पे हम आंसर में लास्ट लाइन क्या लिख देंगे, gx is a factor of px given polynomial. Question solve करें आगे और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। देखो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, find the value of k। k की वैल्यू आपको फाइंड करनी है अगर x माइनस वन जो है वो इस गिवन पॉलिनोमियल का एक फैक्टर है।
ये आपको दिया हुआ है is a factor of this given polynomial p x. अगर ये गिवन है आपको तो आप बोलोगे सर x माइनस वन ये इसका एक फैक्टर है, तो x माइनस वन को जीरो के इक्वल करता हूं, इसका मतलब x की वैल्यू आ रही है मेरे पास वन, और x की वैल्यू वन रखने पर, x की वैल्यू वन रखने पर ये polynomial px equal to zero होना चाहिए, क्योंकि यही तो Factor Theorem कहती है। तो p x की जगह वन इज इक्वल टू किसके, जीरो के। अब बोलो इस पॉलिनोमियल के अंदर अगर मैं x की जगह वन रखूं तो यहां पे आप बोलोगे सर p x की जगह बोलो क्या, वन, वन का स्क्वायर, फिर plus as it is x की जगह वन प्लस ये k इज इक्वल टू किसके, जीरो के। बोलो सही लिखा क्या मैंने, सही लिख दिया। अब आपको k की वैल्यू फाइंड करनी है ना, तो आप नेक्स्ट स्टेप में करोगे सर वन का square one plus one plus k is equal to zero. तो यहां से बोलो वन और वन ऐड होके कितना हो गया, two plus k is equal to zero. तो यहां से आपके पास क्या k की वैल्यू आ रही है, माइनस का टू। K की वैल्यू आई आपके पास कितनी, माइनस का टू। क्या आपको यही फाइंड करना था, हमने फाइंड आउट कर दिया ना, ये इसका आंसर। ये सब देख रहे हो क्वेश्चंस आपके Factor Theorem पे बेस्ड आ रहे हैं। क्वेश्चन समझ में आए इजीली, ये आपने इसका फर्स्ट पार्ट सॉल्व किया है। और ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करके देखते हैं जिससे हमें इसका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाए। तो देखो नेक्स्ट पार्ट में आपको एक और पॉलिनोमियल दिया हुआ है, फिर से आपको इस k की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। आपको बोला है x माइनस वन जो है वो इसका एक फैक्टर है। अगर ये इसका फैक्टर है तो हमें पता है सर x की वैल्यू कितनी आ गई, वन आ गई। इसे जीरो के इक्वल करेंगे तो x की वैल्यू वन आ गई, तो वन पुट करने पर ये पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो जाना चाहिए। बस यही चीज यूज करूंगा मैं यहां पे कि सर पॉलिनोमियल p और x की जगह मुझे लिखना है वन इज इक्वल टू, देखो टू एज इट इज, x की जगह वन उसका square plus k as it is, x की जगह क्या लिखना है सर, वन लिखा आपने, प्लस अंडर रूट टू, और ये इक्वल होना चाहिए किसके सर, जीरो के। ये इक्वल होना चाहिए सर जीरो के। तो यहां से सॉल्व करें आप, नेक्स्ट स्टेप में बोलोगे टू, वन की पावर स्क्वायर किया है तो उसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, प्लस का k और ये प्लस का under root two, under root two which is equal to zero. तो यहां से आपके पास आया two plus under root two plus k is equal to zero. अगर मैं इन सबको, इन दोनों को उधर भेज दूं, भैया अब एक रैशनल नंबर है और एक इररेशनल नंबर है, दोनों को ऐड करना तो पॉसिबल है नहीं, तो इन दोनों को उधर भेज देता हूं एज इट इज। तो ये k की वैल्यू क्या आपके पास आ जाएगी, सर टू उधर जाके माइनस का टू, रूट टू उधर जाके माइनस का अंडर रूट टू। आप ये भी इसका आंसर बोल सकते हो, और थोड़ा सा और अच्छे से अगर आप लिखना चाहो तो k is equal to minus common लेके आप टू प्लस अंडर रूट टू, ये भी इसका आंसर आप बोल सकते हो। ये हो जाएगा इसका आंसर। दोनों में से कोई भी आप किसी भी फॉर्म में आप अपना आंसर रिप्रेजेंट कर सकते हो। ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो गया, हमने k की वैल्यू इसमें फाइंड जो करने के लिए बोली थी हमने कर दी।
क्वेश्चन सॉल्व। तो इस तरह के क्वेश्चंस अगर आपसे एग्जाम में पूछे जाएं तो आप इजीली हैंडल कर सकते हो। और क्वेश्चंस करके देखते हैं। नेक्स्ट आपको बोल रहा है फैक्टराइज करने के लिए, आपको एक पॉलिनोमियल गिवन है, आपको बोला इसका फैक्टराइजेशन कर दो। तो फैक्टराइजेशन करना हमें पता है कि सर इसके डिग्री कितनी है, सर टू, तो नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होने हैं? बातों बातों में ये तो सर हमें पता है कि अगर डिग्री टू है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स भी टू होंगे। अब कौन कौन से होंगे, चले उसको फैक्टराइज कर देते हैं कि सर मुझे दिया हुआ है ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का वन, ये एक पॉलिनोमियल मुझे गिवन है। कैसे करते हैं फैक्टर्स, कैसे निकालते हैं कि सर एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट और कांस्टेंट इन दोनों को करते हैं मल्टीप्लाई। तो 12 और 1 दोनों का मल्टीप्लाई कितना हुआ, साइन के साथ मल्टीप्लाई किया, प्लस का ये भी प्लस का 12 आ गया। अब 12 के ऐसे दो फैक्टर्स जिन्हें प्लस करने पर कितना मिलना चाहिए, माइनस का 7। बोलो क्या, बोलो तो क्या कि सर फोर और थ्री, अरे सर फोर और थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है और इनको ऐड करने पर माइनस सेवन कब मिल सकता है, जब दोनों कैसे हो, माइनस के हो। दोनों कैसे हो बच्चों, माइनस के हो। तो दोनों माइनस के, अब देखो इनको मल्टीप्लाई करोगे माइनस से माइनस प्लस हो गया, फोर थ्री जा ट्वेल्व हो गया, माइनस और माइनस ऐड होंगे कितना बन जाएगा, माइनस का सेवन। इनके पीछे वेरिएबल लगा दो, एक्स वेरिएबल है तो ये एक्स लगा दिया, middle term minus seven x, अब इसकी जगह मैं पुट कर दूंगा इन दोनों को और ये इसके फैक्टर्स बता देंगे। तो देखो ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स माइनस का थ्री एक्स प्लस का वन। आप नेक्स्ट स्टेप में बोलोगे फर्स्ट टू टर्म में से बोलो क्या कॉमन आ सकता है, क्या कॉमन निकालोगे, ट्वेल्व और फोर नंबर्स में से देखो ट्वेल्व और फोर में से फोर कॉमन आ सकता है, जी हाँ सर फोर कॉमन आ सकता है। एक्स स्क्वायर और एक्स वेरिएबल में से क्या कॉमन आ सकता है सर, एक्स कॉमन आ सकता है, तो फोर एक्स कॉमन निकाल लिया। अब ट्वेल्व में से फोर अगर कॉमन आ चुका है तो बचा कितना, कि सर थ्री बचा। डिवाइड करके देख लो ना, ट्वेल्व के अंदर फोर का डिवाइड करूंगा तो थ्री बचेगा, तो थ्री लिख दिया। एक्स स्क्वायर के अंदर एक्स का डिवाइड करूंगा तो एक्स बचेगा, तो थ्री एक्स बचा। बीच में माइनस का साइन माइनस, फोर एक्स का फोर एक्स पूरा बाहर आ चुका है तो ये तो वन हो गया। अच्छा इसमें से क्या कॉमन लोगे पीछे वाले दो टर्म्स में से, कि सर कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, और जहां कुछ नहीं होता है वहां वन होता है। लेकिन एक चीज सोचने की है, मैं प्लस वन लूं या माइनस वन, मुझे अंदर साइन चाहिए किसका, माइनस का, बीच में साइन चाहिए किसका, माइनस का। यहां बीच में साइन किसका आ रहा है, प्लस का, यानी कि साइन बदलना है, और साइन जब बदलना होता है तो माइनस को हमेशा कॉमन लिया जाता है। तो यहाँ पे माइनस वन आप कॉमन लोगे और ये आ जाएगा आपके पास थ्री एक्स माइनस का वन। ये छोटी छोटी सी चीजें हैं जो आपको आगे तक काम देने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा दोनों ब्रैकेट सेम हो गए, इसका मतलब मैंने फैक्टर सही बनाए हैं। तो पहला फैक्टर तो हो गया आपके पास थ्री एक्स माइनस का वन, दूसरा फैक्टर हो गया आपके पास फोर एक्स माइनस का वन, ये दोनों आपके पास इसके फैक्टर हो गए। आपने क्वेश्चन की शुरुआत में ही बोला था कि इसके नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होने हैं सर, दो होने हैं, और दोनों फैक्टर्स क्या हमने फाइंड कर दिए, थ्री एक्स माइनस का वन और फोर एक्स माइनस का वन, ये इसके फैक्टर हो गए। ये इस क्वेश्चन का आंसर सॉल्व। ये क्वेश्चन नंबर एट भी सॉल्व। और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। देखो अगला क्वेश्चन फिर से आपको एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल फिर से दिया हुआ है। बोलो क्वाड्रेटिक है, डिग्री टू है, तो नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होंगे सर? टू होंगे। फाइंड आउट कर दें कि सर देखो पॉलिनोमियल हमें गिवन है टू एक्स स्क्वायर प्लस का सेवन एक्स प्लस का थ्री, ये मुझे दिया हुआ है। तो आप करो इसके फैक्टर, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट टू, कांस्टेंट नंबर थ्री, तो टू और थ्री को मल्टीप्लाई करूं तो आता है मेरे पास साइन के साथ मल्टीप्लाई किया है सिक्स आया। अब सिक्स के ऐसे दो फैक्टर्स आपको बताने हैं जिन्हें ऐड करने पर, पीछे साइन प्लस का है इसलिए बोल रहा हूं ऐड करने पर कितना मिलना चाहिए, सेवन मिलना चाहिए। थ्री के सिक्स के ऐसे दो फैक्टर्स, तो सेवन कब आ सकता है? अगर मैं पहला फैक्टर लिखूं वन और सिक्स, देखो जरा मल्टीप्लाई करने पे सिक्स मिला, मिल गया, ऐड करने पे प्लस सेवन मिल जाएगा, मिल जाएगा। सर गेम हो गया ना, तो यहाँ पे वेरिएबल इसके आगे भी x लगा दिया, वेरिएबल x था यहाँ पे भी लगा दिया, दोनों को लिख दो इस middle term plus seven x की जगह। तो नेक्स्ट स्टेप में आप बोलोगे sir two x square as it is, then plus का अब वन एक्स लिखूं या x लिखूं कोई फर्क पड़ेगा क्या? किसी का कॉफिशिएंट कुछ नहीं होता है तो हम बोलते हैं ना वन होता है, तो यहाँ आपने x लिख दिया। देन पीछे क्या लिखा हुआ है, प्लस का सिक्स एक्स प्लस का थ्री। अब यहां से देखें तो यहां फर्स्ट टू टर्म में से क्या कॉमन आ सकता है कि नंबर्स में से देखो पहले कुछ कॉमन आ रहा है क्या, कि सर टू और वन कुछ भी कॉमन नहीं है, तो कुछ भी कॉमन नहीं है। एक्स और एक्स स्क्वायर में से कॉमन आ सकता है सर ओनली एक्स, तो यहां पे बचा मेरे पास टू एक्स प्लस का वन। देखो अब यहां पे देखो सिक्स एक्स और थ्री, इनमें से क्या कॉमन आ सकता है, पहले नंबर में से चेक करो, सिक्स और थ्री में से क्या कॉमन निकाल सकते हो सर, थ्री कॉमन निकाल सकता हूं। अब वेरिएबल क्या कॉमन आ सकता है, नहीं सर, ये लिखा हमने यहाँ पे भी टू एक्स प्लस का वन, दोनों ब्रैकेट सेम, इसका मतलब मैंने फैक्टर सही करे हैं। तो अगला स्टेप आप बोलोगे पहला फैक्टर तो हो गया सर टू एक्स प्लस का वन और दूसरा फैक्टर हो गया एक्स प्लस थ्री, ये इसके फैक्टर्स हो गए, ये इसके फैक्टर हो गए। तो हमने इसके दोनों फैक्टर्स फाइंड कर दिए, टू एक्स प्लस का वन एंड एक्स प्लस थ्री, ये इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन सॉल्व, क्लियर। और क्वेश्चंस करें, ये क्वेश्चन नंबर नाइन सॉल्व। आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। देखो अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, अब आपको देखो जरा ये एक और पॉलिनोमियल दिया हुआ है, आपको बोला है इसको फैक्टराइज करके बताओ। तो फैक्टराइज कैसे करेंगे सर, इसके पहले ये बताओ मुझे, क्वेश्चन देखते ही आपके दिमाग में क्लिक हुआ कि इसके कितने नंबर ऑफ फैक्टर्स होने हैं, कि सर इसकी डिग्री थ्री है। अगर डिग्री थ्री होती है तो नंबर ऑफ फैक्टर्स कितने होते हैं बच्चों, थ्री होते हैं। ये बात तो हमें क्लियर। अब थ्री होते हैं तो एक क्वेश्चन अभी हमने थोड़ी देर पहले भी किया था, क्या था वो कि सर थ्री जब होते हैं ना तो पहले हिट एंड ट्रायल मेथड अपनाना पड़ेगा, पहले हिट एंड ट्रायल करके देखते हैं। तो हमें एक पॉलिनोमियल देखो गिवन है, सबसे पहले देखो हिट एंड ट्रायल करने के लिए आपने लिखा कि सर एक पॉलिनोमियल मुझे पी एक्स दिया हुआ है, इस पॉलिनोमियल में वेरिएबल एक्स है इसलिए पी एक्स लिख दे रहा हूं। क्या दिया हुआ है सर मुझे, x cube minus two x square माइनस एक्स और ये प्लस का टू, ये मुझे दिया हुआ है, ये मुझे गिवन है। तो इसमें हिट एंड ट्रायल के लिए वेरिएबल x की वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट मैं पुट करता रहूंगा। अगर सबसे पहले शुरुआत करूं किससे सर, x इक्वल टू जीरो से। अगर जीरो पुट करूं तो p x की जगह जीरो इज इक्वल टू, बोलो जीरो का क्यूब जीरो, डायरेक्ट लिख दूं क्या? जीरो का क्यूब तो सर जीरो होगा। अच्छा पीछे माइनस टू, जीरो का स्क्वायर, आप x की जगह जीरो लिखोगे ना तो जीरो का स्क्वायर जीरो और जीरो को टू से मल्टीप्लाई करोगे ये भी जीरो हो जाएगा। बोलो ये टर्म भी जीरो हुई, पीछे माइनस x की जगह जीरो लिखना है और ये प्लस का टू, सॉल्व करोगे तो कितना आ रहा है प्लस का टू। क्या ये जीरो के इक्वल हुआ? नहीं सर, ये जीरो के इक्वल नहीं हुआ। इसका मतलब x इक्वल टू जीरो इसका एक जीरो नहीं है, जीरो नहीं है तो फैक्टर भी नहीं हो सकता। देन नेक्स्ट नंबर आप पुट करोगे sir x is equal to क्या, one. X is equal to one put करके देखते हैं जरा, तो यहां पे लिखूंगा sir p of one is equal to x की जगह सर वन उसका क्यूब माइनस का टू, x की जगह सर वन उसका स्क्वायर माइनस x की जगह सर वन और ये प्लस का टू। सॉल्व कर लो, वन का क्यूब वन माइनस वन का स्क्वायर वन और two as it is minus one ये प्लस का टू। तो देखो माइनस टू और प्लस का टू कैंसिल, प्लस का वन माइनस का वन कैंसिल, क्या बचा आपके पास जीरो। कब आया सर? जब x की जगह मैंने वन पुट किया। X की जगह वन पुट करने पर ये मेरे पास किसके इक्वल आया? जीरो के इक्वल आया। अगर ये x इक्वल टू वन पुट करने पे नहीं आता तो नेक्स्ट स्टेप में पहले मैंने जीरो पुट किया, फिर वन पुट किया, फिर माइनस वन पुट करता, फिर उसके बाद प्लस का टू, फिर माइनस का टू, फिर प्लस का थ्री, माइनस का थ्री, इस तरह से चेक करते करते मैं चलता। ठीक है बच्चों, बात क्लियर हो रही है? तो यहाँ पे x इक्वल टू वन पुट करने पर ये पॉलिनोमियल जीरो के इक्वल हो गया। इसका मतलब x is equal to one क्या है? इसका एक जीरो है। अगर ये इसका एक जीरो है तो फैक्टर क्या हो गया? इस वन को खिसका के इधर भेज दो ना, तो x माइनस वन क्या हो गया? इसका एक फैक्टर हो गया। मुझे इसके तीन फैक्टर पता करने हैं, तो एक फैक्टर तो मुझे मिल गया। अब क्या करेंगे सर? पहले हमने सीखा था अगर ये इसका एक फैक्टर है तो इसका मतलब इस पे डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर जीरो आना चाहिए, फिर जो बचेगा उसके मैं कर दूंगा क्या? फैक्टर्स। तो x माइनस वन का अब मैं करने वाला हूं डिवाइड कि सर x माइनस वन से इस पॉलिनोमियल x क्यूब माइनस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का x प्लस का टू, इसके अंदर करते हैं डिवाइड। कैसे करते हैं सर? पहले इसकी टर्म x क्यूब, इसकी फर्स्ट टर्म x, तो यहां पे करूंगा सर x क्यूब के अंदर x का डिवाइड करा तो कितना आ रहा है सर? एक्स स्क्वायर आ रहा है। ये एक्स स्क्वायर को लिखा सर यहां पे, फिर एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो ये एक्स क्यूब यहाँ पे, एक्स स्क्वायर को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो ये आएगा मेरे पास माइनस का एक्स स्क्वायर। बोलो क्या लिखोगे, अब क्या करोगे सर? इसे क्या करूंगा, अब मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा। सब्ट्रैक्ट करता हूं तो साइन चेंज, साइन चेंज, तो साइन चेंज, ये माइनस और ये प्लस, ये कट गए। अब इन दोनों को देखा तो ये आपके पास क्या बचा कि सर माइनस का एक्स स्क्वायर, ये माइनस का एक्स और ये प्लस का टू, ठीक है। अब फर्स्ट टर्म क्या है सर, माइनस का एक्स स्क्वायर, यहां से फर्स्ट टर्म क्या है सर एक्स, तो बोलो कितना बचा, माइनस का एक्स बच गया। ये माइनस का एक्स लिखा है यहाँ पे, माइनस एक्स को इससे मल्टीप्लाई किया तो माइनस का एक्स स्क्वायर, माइनस एक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया मेरे पास प्लस का एक्स, ठीक है। साइन चेंज करोगे, ये माइनस का, ये प्लस, प्लस का, ये माइनस, ये कैंसिल, ये बोलो कितना हो गया माइनस का टू एक्स और ये प्लस का टू, यही बचा। अब माइनस टू एक्स में, माइनस का टू एक्स में मैं करता हूं x का डिवाइड, तो बोलो कितना बचा माइनस का टू। कहां लिखूंगा सर, ये माइनस का टू यहां पे लिख दूंगा। माइनस टू को एक एक करके इन दोनों से मल्टीप्लाई, तो माइनस टू को x से माइनस का टू एक्स, माइनस टू को माइनस वन से प्लस का टू। देखो जरा ये प्लस का और ये चेंज हो गया साइन माइनस का, कट गए, रिमाइंडर आया जीरो। रिमाइंडर तो जीरो आना ही था ना, रिमाइंडर तो जीरो आना ही चाहिए था क्योंकि इसका फैक्टर है, तो फैक्टर आया तो रिमाइंडर जीरो। अब मैं क्या करूंगा, इसके फैक्टर्स कर दूंगा कि सर यहां पे देखो, अब मैं ये जो पॉलिनोमियल मेरे पास आया ना एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का टू, इसके कर देता हूं मैं फैक्टर। बोलो क्या लिखोगे फैक्टर, अब तो तुरंत बता दोगे sir x square minus plus का x और माइनस का टू एक्स माइनस का टू, इन दोनों में से कॉमन क्या निकालोगे सर, x कॉमन निकालूंगा, बचेगा x प्लस वन, इन दोनों से मैं निकालूंगा माइनस का टू तो बचेगा x प्लस वन। तो यहां से आपके पास नेक्स्ट स्टेप में आया x प्लस वन और ये x माइनस टू, ये इसके दूसरे रिमेनिंग टू फैक्टर्स बच गए। तो इस तरह से हमने इसे भी सॉल्व कर दिया। तो बोलो इसके आपने तीनों फैक्टर्स पता कर दिए। पहला फैक्टर तो आपको पता था x minus one, remaining two factor आपके पास आए, एक आया x प्लस वन और दूसरा आया आपके पास x माइनस टू, ये इसका आंसर। क्वेश्चन हो गया सॉल्व, इजीली आपने कर दिया। बोलो Factor Theorem पे बेस्ड सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए। आई होप बच्चों आज के सेशन में जो हमने समझा है Factor Theorem क्या होती है ये आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा, और पॉलिनोमियल्स का हम फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं ये भी आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you for joining with us, thank you so much.